प्रेज द लॉर्ड प्रभु यीशु के पवित्र और सामर्थ्य नाम में हम आपका एक बार फिर से अभिनंदन करते हैं। मैं ब्रदर ShivShankar tiwari आज बाइबल से एक नई बात आपसे करना चाहूँगा। यह है यूहन्ना की किताब, उसका सत्रहवां अध्याय और उसकी तीसरी आयत। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, और अनंत जीवन यह है कि वे तुझ अद्वैत सच्चे परमेश्वर को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। जी हाँ, अनंत जीवन क्या है? अनंत जीवन कुछ और नहीं है, सिर्फ यही है कि आप उस सच्चे परमेश्वर को, उस जीविते परमेश्वर को जो था, जो है और जो आने वाला है, उसे जाने, और उसके पुत्र प्रभु यीशु मसीह को जो इस संसार में हमारे उद्धार के लिए प्रकट हुआ, जिसने अपने आप को क्रूस पर बलिदान कर दिया, आप उसको जाने। यही अनंत जीवन है। लेकिन आज परमेश्वर का और परमेश्वर के पुत्र का ज्ञान लोगों के अंदर नहीं है। वो सच्चे परमेश्वर को जानते ही नहीं हैं। मैं देखता हूँ, जैसे मैं पुराने समय में मैं हिंदू परिवार से उठकर आया हूँ, तो मैं देखता था कि वहाँ जल के लिए जल देवता हैं, अग्नि के लिए अग्नि देवता हैं, वायु के लिए वायु देवता हैं। सृष्टि के जो क्रिएटर हैं वो अलग हैं, ब्रह्मा। सृष्टि का नाश करने वाले वो अलग हैं। तो ये हम कोई एमडीडीए या कोई म्युनिसिपैलिटी कॉरपोरेशन के डिपार्टमेंट्स की बात कर रहे हैं क्या? लोगों को पता ही नहीं है कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर, वो अल्फा और वो ओमेगा, वो आदि और अनंत, वो प्रथम और वो आखिरी, वो सर्वव्यापी सर्वज्ञानी परमेश्वर कौन है। लोगों को ज्ञान ही नहीं। लोगों ने डिपार्टमेंट बांट दिए। जैसे कि सरकारी विभाग देखते हैं ना, वाटर डिपार्टमेंट अलग है, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अलग है। कई बार इनमें लड़ाई भी हो जाती। कई बार आपने देखा कि भैया इंद्र देवता गुस्सा हो गए, सप्लाई नहीं करूँगा, अब पानी नहीं आएगा तो आप देखिए दो दिन पानी ना आए तो क्या हाल होता है। तो पूरा स्वर्ग पूरी पृथ्वी परेशान हो गई। उनके ज्ञान के हिसाब से बता रहा हूँ। वो भागे भागे जा रहे हैं और त्राही माम त्राही माम कर रहे हैं। तब इंद्र देवता से विनती करी जा रही है उनके कि अरे भैया पानी बरसाओ, सब मर रहे हैं, प्रॉब्लम हो गई। उसके बाद वो खुश हो रहे हैं, थोड़े से शांत हो रहे हैं। फिर उन्होंने पानी की सप्लाई शुरू करी। फिर वायु देवता ने बोला नहीं, मैं वायु नहीं बरसाऊँ, वो वायु नहीं दूंगा, मैं एयर नहीं दूंगा लोगों को, तो सांस कहाँ से आएगी, जीव जंतु मरने लग गए, सब हलाकान परेशान हो गए। फिर भागे भागे जा रहे हैं उनके पास, त्राही माम त्राही माम। ये क्या कर रहे हैं आप? आपको सच्चे परमेश्वर के बारे में पता है? सच्चा परमेश्वर अपने आप में ही इतना ज़्यादा कॉम्पिटेंट है कि उसको किसी के आगे गिड़गिड़ाने की या विनती करने की ज़रूरत नहीं है।
वो अकेले ही सक्षम है और सारी प्रधानताएँ, सारी सामर्थ्य, सारा ज्ञान उसी एक सच्चे परमेश्वर के अंदर वास करता है। ये टुकड़ों में क्यों बांट दिया है कि वाटर वाला डिपार्टमेंट? नहीं, नहीं, ये क्या है? ये आप सच, उस सच्चे परमेश्वर को जो अगम्य ज्योति में वास करता है, जो ज़मीन और आसमान को बनाने वाला खुदा बाप है, जिसने सारी सृष्टि की रचना करी, जिसने समुद्र और सारे आकाश मंडल सब कुछ को अपने हाथों से रचा और जिसका एक छत्र राज्य और एक छत्र नियंत्रण चलता है, उस सच्चे और जीवित परमेश्वर को पहचानिए। उसे टुकड़ों में मत बांट दीजिए अपनी कल्पना शक्ति, अपनी इच्छा शक्ति के हिसाब से। और उसके पुत्र प्रभु यीशु मसीह को जानिए, क्योंकि परमेश्वर क्या है? वो है आत्मा, परम आत्मा हम कहते हैं ना, परम आत्मा। उस आत्मा का कोई देह, कोई स्वरूप नहीं था, लोग उसे जानते नहीं थे, लेकिन वो अपने आप को प्रकट करना चाहता था। और जब आत्मा ने देह का रूप, फिजिकल फॉर्म, शरीर रूप धारण किया, तब वो प्रभु यीशु मसीह के रूप में संसार में आए। और उनके आने का उद्देश्य ये था कि ये मानव जाति अपने पापों से शुद्ध हो सके, इन्हें उनके पापों से क्षमा मिल सके, और उसने अपने आप को क्रूस पर बलिदान कर दिया। और जो उस पर विश्वास करेगा, वचन में लिखा है, उसे उद्धार मिलेगा। प्रभु यीशु मसीह इन वचनों के द्वारा आपको आशीषित करे। सच्चे परमेश्वर को जानना, उस अद्वैत परमेश्वर को जानना और उसके पुत्र जिसे उसने हमारे उद्धार के लिए भेजा, प्रभु यीशु मसीह को जानना, यही अनंत जीवन है। The knowledge of true and living God and his son is the eternal life. प्रभु यीशु मसीह इस वचन के द्वारा आपको आशीष दे। अगर आपकी कोई गवाही या प्रार्थना निवेदन है, आप हमें 6395893171 पे भेज सकते हैं। Praise the Lord.